हमने देखी है उससे इंग बात पता चलती है अब यह है कि अगर थोड़ा सा इनका जो काम है उसका मोमेंटम बनता रहा और जो इनका परस्टनालिटी का ब्लेंड है जिसमें यूट भी है विजिन भी है लीडर्शिप भी है यह सारा कुछ डिवलप होता रहा अगे चलता रह तो ही विल प्ले अब वेरी वेरी जांग यांदी ऑनिवार्श सब्सक्राइब बात आप यह देखिए कि तैंटीस साल हुमर है तक्रीवन जब यह 23-24 साल के थे आज़े गवेनर भी सर्फ कर चेते हैं और आप देखिए कि 23-23 साल बिल्खुल ऐसे ही होता है जैसे युनिव अगर आप इन तमाम चीज़ों पर देखें तो इनका जो आने वाले दिनों में आने वाले दिनों में इनका एक मुझे यह इसलिए इंपॉर्टन लगता है अभी एमद को रह्षी साब ने भी फरनाया था कि इंटिग्रेशन अब मुस्लिम मुमा इंटू दो गॉल्ड और उसमें अभी एकानोमिस का भी एक बहुत अच्छा इसमें पॉब्लिकेशन आई है जिसमें बताया है कि मगर सुफ़ है इसलिए मुस्लिम्सी यह चलती रही थी और अब आएसना हमें लगता है कि सउदी आरब की तरफ से और दीगर मुसल्मान जो लीडिंग इसलमान मुमा पूंद तरफ से यह इंटिग्रेशन जादे से जादा हो लोग यह है अस्मिलेट हो और वह बिल्कु बाहर यह नहां अलाइदा होकर ना रहे हैं तो यह नहां चाहजादा साब की पर स्था पुछ पुछ जब द्राइओं पहले हम सुनते थे लिए ग्लोबल विलिच में बहुत से चीज़ें में आप थी आज हमें क्लेर हो गया कि इंटरेट टेक्नॉलोजी ओर्टमेशन यह वाकिग आप पाक्साम में बैठके रियल टाइम साओ यह आप सामने देख रहे हैं तो यह नाइफ कवरेज पूरा पीर भी आपको लिजा रहा है यह जब भी हमने देखा कि माधी में भी जब भी साथी अरेबिया के शासाव आयों या कांपरेंस आयों लाइफ कवरेज होती थी वजीराजम मौरारमी चीर्ट है वो आगे बढ़ रहे हैं ऐसे लग रहा है कि शेज़ादा साथ जो है बो तर्शीक लाने वाले हैं और उसके लिए यह जो गैमा गैमी है वो तो देखे रहे हैं लेकिन पाकिस्तान की टॉप लीजर्शिप इस वोगत मौजूद है अनूर पाकिस्तान एयर बेस पे और आप देख सकते हैं कि वो जैड कापिट भी लग चुका है अब दर्वादा जहाद का नहीं खुला लेकिन जैसे खुलेगा उसके बाद हम देखेंगे कि सुदी बली एहद को किस तरह वेल्कम किया जाता है मेरे चाल में इस से बड़ा जो जेस पे मौट पे मौजूद हों और वो खुद परस्तली वेल्कम करने जाएं इसे दो बाते बहुत एहम पता चलती है एक तो ये कि जो मुल्क जिसके मेमान आ रहे हैं उसके साथ पाकिस्तान कितनी इंपॉर्टन्स अटैच करता है और उसके साथ ही साथ जो है जो मेमान आ रहे उनके साथ भी कितना इंपॉर्टन्स अटैच होती है वजीर आजम साहब की विजिन यहां पे नजर आती है ये इंविटेशन वजीर आजम का था जिसके ओपर सुधी बनी आहद यहां पे तश्रीफ लाए है जी और इस वाकत आप देट आप देट आप देखें पिताफी आप मिनिस्टर की भी और चीफ वार्मी स्टाफ की भी बड़े वैकों का कैजूल अंदाज में गप्शप्त में मस्रूफ और थोड़ी दियर में इद्धास का और आप इसको काते है जिए दोर ओपनिंग टाइम जो होता है ये भी दिया जाता है वाइटिंग वी दिया जा और एक ही पन्य पर गाया जाता है एक ही सफे पर मौझूद होना वो भी आपको नज़र आ रहा है उनकी बाडी लेंग बेज उनकी बाडी केमिस्ट्री आपको नज़र आ रही है और फिर उसके साथ-साथ ये जो खासर पर थ्रस्ट है इस इवन्ट का वो गलकम करना एक मैम को मैमान कितने इंपॉर्टन्ट हैं वो भी हमारे टॉप लीडरिशिप के वहां होने से पहसं पता चब रहा है जो आप वी आप प्रोडॉकॉल के रहे हैं या आप इस कुरेट का पे ट्रसेप्शन देने की बात करते हैं बेश्मार लों को और भी है लेकिन जो खुद की प जार होता प्रिकुल समय कल पता चला कि साड़े चेवली करीब आएंगे आज भी कुछ ऐसा ही था या आप देख सकते हैं इसको फजिर आदम हाउस में जिर दोहां लिए जिस पर इसमाम सुखों के शरका हैं कल्च्रिल प्रोग्राम्स भी उसमें शामिल हैं बरुक्त में हम जो वह है इसकबाल की तेरिया हमने पहले गाहिब गाहिए दिखाई हैं और यहां से मुझे साफ नाजर नहीं हारा है लेकिन आप बताईए कि दोर खुल गया है यह खुलने बाए हैं यह से खुलेगा फिर लाइन से लेफ्ट और राइस आप होते हैं बच्चों बच्चों तो बुछ करेंदक दोर ख़ूग मैं दो बाते करना चाहता हो एक दोगह जो हमारी स्थियाराबिया को जो एक्सपोर है इसको में बढाने की सूर्वत है बगार थे बिकॉर इस अफ़्ार ने थे इंक ऑबिलियंद अट्या साफ इंडिया के साथ और एंक 20 30 40 बिलियंद द सब्सक्राइब और उसका अगर फाइदा हमारे अपने दोस्तों बालेक उठाइए और सुनने में यह भी आ रहा है कि शायद का दर्वाजा खुल गया यह टाउन परिंस का जहाद है जिसमें एक्राउन परिंस सब्सक्राइब बहुत बड़ा डेलिगेशन इसके साथ है कुछ उधराद पहले भी आ चुके हैं और यह इसी जहाद का अतज़ार था इसकी नमे का अधराद था प्रामिनिस्ट ऑ पाकिस्तान इमराण खांसाद प्राउंप्रिंस भी तर्शीष लाएं लिए बिल्कुट आप देख सकते हैं कि क्राउंप्रिंस ला रहे हैं जहाद की सीद्धियों से नीचे उतर हैं अब आपको यह आगए ख्राउंप्रिंस और जिनका इंजार था वो तर्शीष ले आए हैं और उसके स्थाफ साथ आप देख सकते हैं वजीराजम और आपने चीफ और हमारी तर्शीष यहां पर मवजूद हैं उसको गल्दम करने के लिए और यह मुलप्राइट का सिल्सला शुरू हो गया परसुट यह कांफरेंस रसीब किया प्राइम मिनिस्टर ने यह चीफ फार्बी सास्वें का मसाफर और बाकी दिगर लोग विलिए के इसाल मौजूद हैं और आप देख सकते हैं क्योंकि बाडी लेंग्विज कितने बी लगा हूँ आई-पी से पहले क्योंकि हमारे पाकिस्तान के तमाम लीडेशिक तो सामने मौजूद है और वो वेल्कम करने आई लिए हैं और आप देख सकते हैं क्योंकि बाडी लेंग्विज कितने बेलकमिंग है और कितने खुश होके वो यह है उन्होंने बेलकम किया है और आप मेरे खाल में पाकिस्तान की जो सिपसे पहफुल इससवत नजरात हैं वो मौजूद है इसका देख सकते हैं बड़ी बाड़ी लांगविज भी स्माइलिंग देखे जी हां जी इस वरी हैपी और इस सारे के साथ इस अराइबल के साथ एक बात और भी पता चलगी तो जो लोग कह रहे दे है अमरे दिश्मन कोई बैठे वे पड़ोस में क्या सुलेट कर दिया पाकिस्तान को तो यह आज दादत हो गया कि अधिक्या इससे में सुलिगा रहे हैं लेकिन इस करसे से हम भी देखने हैं कि तमाम लोग भी आ रहे हमें भी दावत पिलती है बाहर कहाने की फूलिए बिल जहाद के लिखा हुआ है अब ने रहे काल में इस वकाद जो है वो मीटिंग चलेगी उसके बाद पिर आगे उनका आये यह इंफ्रमेशन मिनिस्टर के बड़ यह बीस मिनिट की गालबन मीजिक वो मीजिक की और सावधी कांफरेंस की एरपोर्ट की जो इसके बाद पर पर में तो वो भी रिसेक्शन एक है प्रोगम में अब पर दिया जाएगा उसके बाद डिनर है रहा तो एक और लाइव आपकी आने वालियत हुरी दियर में जो सकता दिखरेंस में इस फोल प्यारी मकामल है जी उनीग अपजार हो रहा था और काफी इमहां पर भी इल्रानिक ह पर देखें एक फ्रीट्रेड एग्रिमेंट की यहां पे मीडिया में कोई बात चली थी तो आए होग के यह भी इनके साथ डिसकेशन हो कि हमने तो अपने जो हैने एक्सपोर्ट बढ़ाने की एफर्ट करनी है कश्मीर ये बास ये कश्मी इसलों पर नीफ प्रेंटेशन है फ्रीयम आपको दिखार है जारे है और कुरी है हमाँगे ये दो दिन पड़े कमिट्ट होंगे काफी जादा एक्सिक भी होंगे तो कि एक डेलिगेशन तो टेलिगेशन लेवल तो मुलाकात है कि आप देख सेथे अब सो आप स्क्रीन पर हमें देख सकते हैं और फिर आगे व्लकुत तो आपके चेरे पर रॉनक है उस्ते भी लोग उनको दाजा होगा कि कि अब आपके देखिए कि इनके भी काफी लंबी रेसेप्शन थी हमारे भी काफी लंबी रेसेशन आपकी थी वो अजा स्क्राइव में बैट रहे हैं और अब दवाना होंगे यह मनाजर आपके पास इस वकर लाइव दिखाया जा रहे हैं प्यम अजब यहां से यह काफला निकलेगा और फिर प्राइम मिनिस्टर हाउस की तरफ जाएगा आपको मैं यह भी बता दूँ कि इस वक्त यह लाइव आपके पी टीवी के जो मनाजर हैं यह लाइव बाट क्या स्टोरियन अक्रॉप यह जो सलसला आप देख लेए जिए फक्स्क्रीम के पर आलिया लाइन से लगती हैं प्राइम मिनिस्टर और प्राउं बिल्ट दोनों गालेबन अकठे जाएंगे जगनाँ हजरात एक ही गाले में तश्रीफ रखके और उसका सलसला यह है कि इस वक्त क्योंकि जो इतलाव सी जी एक तो यह तो यह तो यह तिस यह सकता है डारेक्ली यहां से असलाव यह एक इतलाव यह कि शाहिए उनके साथ बैठ बैठ के थो जो सिल्सले चल रहे हैं, Crown Prince का जहाद तक्रीबन आठ बजने में पांच मिनिट के लैंड हुआ, दस मिनिट की रैक्से के बाद, आठ बजने में पांच मिनिट के करीब तक्रीबन बो जहाद से बाहर के शीफ लाए, और इसके बाद उनको Prime Minister Imran Khan साहब ने रिसीज किया, साथ म उनके मौजूद थे, Chief of Army Staff और दीगर कैबिनेट के Senior Members भी, High Level Delegation भी Crown Prince के साहथ है, कुछ हजरात, जिसके उनके Foreign Minister है, या उनके Minister of State of Foreign Affairs है, वो शाम में तक्रीबन च्छे बजे के करीब पे शीफ लाज जोके थे, इसके इलावा दीगर Delegations में उनकी जो Security के लोग हैं, वो भ पाकी का Delegation जिसमें बेश्मार Businessmen, लोकल लोग और जो कि हमने आपको Areas बताये थे, कि इस इस Areas में Investment की बात हो रही है, Trade की बात हो रही है, उसमें Cultural है, उसमें Deft Oil Payments की बात होगी, उसमें Renewable Energy की बात होगी, उसमें Minerals के हवाले से Agreements पे बात होगी, Government to Government level पे Contacts हैं, Businessman to Businessman के level पे Contacts हैं, फिर हमने बात की इसमें Defense, Defense के इलावा सेक्यूरिटी के Areas हैं, फिर काफी ज़्यादा डाइवर्स Economic Base भी है, फिर हमने बात की तिक बात की आठी करीम, M.O.U.S. के साइन होने की, गवादर में जो Oil Refinery लगाने की बात हो रही है, ये गलबन एशिया की बड़ के पहले भी हमारे मेमानों ने भी बात की, इसमें जमीर हदर साब भी इसमें बड़ी रोश्नी गाली उनने बताया की, जी मीडिया की इंगेजमेंट वहां से भी और यहां से भी बहुत इंपॉर्टन्ट है, इंफरस्ट्रॉक्ट्ट्र डवलेपमेंट, साथी अरे इविय है, टाइम के लास हमें कम लगता है, लेकिन बहुत बड़े डेलिगेशन्स है, सामें जेल से भी एक टाइम पर भी काम किया जाएगा, तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टन दौरा, बहुत ही इंपॉर्टन दौरा त्रहा कि कि पाकिस्तान को जब भी मुश्किलात का सामना पास करके फाइनिशल प्रंच के हम बात करते हैं, चाहिए वो 1998 का इशू हो, जिसमें के पाकिस्तान ने तब भी जब डिक्लेर किया अपने आपको आपको अट्रामिक पार और उसके बाद सैंक्शन्स लगीं, उन सैंक्शन्स में साओधियरब ने हमारा बित्रीन साथ दिय हमारे साथ खड़े रहे, खुशी का इशार था, ऐसे साओधियरब में का जाते हैं, ऐसे साओधियरबिया को न्यूकलेर पार मिल गई हो, तो मुस्लमानों के लिए बहुत बड़ा वो दिन ता, अच्छे तक्रीब ननी साल पहले, उसमें भी हमारे साथ खड़े रहे, फिर साथ ही आप देखते हैं कि इसना बड़ा इविंट होता है, कि साथी क्राउं परिंस पाकिसान का तौरा करते हैं, बताया जाता है हमें, कि यहां पर भी तक्रीबर 20 अरब डॉलर की इंवेस्मेंट, हमेशा साओधियरबिया से हमारे तालुकाट बहुत अच्छे थे, लेकि यह सब्सक्राइब तो बेगिनिंग है अभी, बहुत सारे और एरियास में भी काफी सारा काम करने की गुर्जाइशन पाकिए है, हमें जॉइन इन कर लिए जिए इस पक्र समीना बकार ने, थैंक्यू समीना, असलाम लेकूम, कैसे लिए अभखेरियस हैं, बहुत शुक्या और आज जतनी गर्म जोशी से हम सुबह से देख रहे हैं कि इंतजार था वलियाहत की आमत का और फिर हमने उनके चेहरे पे जतनी रौनक और जो भी बॉड़ी लैंविज तो जिस तरह से हम उनका हमने बड़े अराम से और बड़े प्यार के और बड़े मुभबत से जैसे ह वही रौनक और वही जो है खुशी हमने उनके चेहरे पे भी देखी जो के यकिनन हमारी आवाम को भी बहुत पसंद आई होगी और आने वले वक्त में चुके अभी जैसे ही आमद हुई है और आप सुब से हमारी ये नश्याद जो है मुजारी उस्तारी और जिस तरह से कि बताया जा रहा है कि जो मुचल अंडिस्टैनिंग जायर है कि वो तमाम चीजें जिनकी कि पाकिस्तान को भी करने की जरूरत है और वो तमाम एलिमेंट्स की जो सौधी हुकूमत के लिए सौधी अवाम के लिए बैसरी के नवीज है उनके उपर दस्तखत होंगे और एक बह पाकिस्तान में कि पाकिस्तान के अंडर एक बेहतर और मुस्पत तब्मीली सिटिंग गुर्मेंट के आते ही तब ने देखी और कोशिश की जा रही है कि आने वाले वक्त में पाकिस्तान एक बेहतर और बेहतरीन किसम का पाकिस्तान नजर आए इसी तरह वहां पे भी सौध प्रिंस्ट वहां पे वो आए तो उनके आने के बाद भी सौधी अरब के अंगर जो एक बड़ी मुस्बत और बड़ी पॉजिटिव तब्दीली वहां की अवाम ने देखी वहां के लोगों ने देखी उसको भी बड़ी पजीराई मिली और इस वक्त चुके दोनों हुकूमत को वेलकम कर रहे हैं तो ये दोनों चीज़ें भी जो हैं वो अपनी जगां पे बहुत एहमियत की हामिल हैं और इस वक्त मना आजर मुस्बत हमारी तेलिविजिन स्क्रीन जो है वो बता रही हैं और वहां पे बहुत ही जोशो खरोश हमने एरपोर्ट के भी देखा वजीर गर्म जोशी के साथ तमाम वो रास्ते ये इस वक्त वजीर आजम हाउस के आप देख रहे हैं विजियो जो आपको सामने स्क्रीन के उपर नजर आ रहे हैं वहां पे बड़े परजोश अंदाज में तैयारियां जो हैं वो वहां पे जारी जारी हैं और मेमान की आमद के इन आपको दिखाए तकाफती ताइफे हमारे मुखतलिफ अलाकों के लोग किस तरह से वहां पे गर्म जोशी से उनके मुंतजर और उनका इंतजार कर रहे हैं इस वक्ति मनाजर आप देख रहे हैं प्राइम मिनिस्टर हाउस में और आपके सामने हैं कि बहुत ही वहां पे भी एक अच्छे अंदाज में बड़ा वॉमली वेल्कम करने के लिए तयार हैं सब लोग और मुंतजर हैं कि जैसे ही मौज़स मेहमान वहां पे तश्रीफ लाएं तो उनका और ज्यादा घरम जोशी से इस तकबाल किया जाए आप देख रहे हैं रंग बरंगे ड्रेस में मलब के मुंतजर हैं उसके साथ साथ हमें जोईन किया जी हमारे एक और एंकर ने मौहमद रगा तैंक्ट्यू सो मज़शाब रगा आप हमारे साथ मयां पे मौजूद हैं जी इस यटीना ने बहुत तारीखी दिन पाकिस्तान के लिए साओधी अरग के लिए दोनों मुमाले के जो तारीखी तालुकात हैं उसके एक नए बापकेस में जाफा होने वाला है और सौदी वली एहद प्रिंस मौहमद बिन सल्मान जब तश्रीफ लाए नूर खान एयर बेस पर आर्मी चीफ और वजीर आजम पाकिस्तान इनांग्पान साहब ने उनका उर्जोश इस तक्ब किया और उसके बाद गाड़ियों में तश्रीफ तक कि वो वजीर आजम हाउस की तरह रमादमा हैं जहां पर वकाइदा तोर पर जो सेर्मनीज हैं वो होनी हैं और हम इंतजार इसी चीज़ का कर रहे हैं जो एमो यूस टाइन होने हैं और तफसील से आपने बदाया और हमा माया कारी में दिल्चस्पी रखता है वजीर आजम इम्रान खान का जो विजिन है और उन्होंने इसी मक्तद के लिए साओधी अरब के दोरे किये और उनकी बादाफा दावत पर आज क्राउन प्रेंट पाकिस्तान तर्शीफ लेके आए और जिस तरीके से उनका इस्तरवा अवाम से गहरी महबत रखते हैं और जितने भी इंटरनेशनल सर्वेज हुए हैं साओधी अरब वो वाहिद मुल्क है कि जहांके अवाम पे लिए पाकिस्तानी अवाम में एक बहुत जादा मुस्बत सोच और रवया पाया जाता है और जिसकी बज़ा ये भी है कि वहां प का सीज हो ओसको चुड़ाने की बात हो साओधी अरब के कोई आपस के ताह półरे गी के साथ का वाहिजनल मुमालक के साथ तालोकार्थ में फराभी हो तो पाकिस्तान की इस पाकिस्तान के आवाम पाकिस्तान की हगो मैं जतनी गुज़र चुपने और नहोंने हर वक्तित लमां प्रियों के बाद ये सरकारी स्था पर जो सौधी हुकाम पर मुझतमिल इतना बड़ा ग्रैंड वाक्ट जो है वो पाकिस्तान का दौरा कर रहा है और उसके अंदर सौधी वलिया है जो है मुहमद बिन सलिमान वो बड़ी प्रॉमिनेंट शप्सियत और इस लेवल के डेलिगेशन का पाकिस्तान में आना और इतने अर्थे की बाद ये बहुत इंपॉर्टन्स रखता है और मेरे खासे इस चीज़ के गमाद भी करता है कि सिपिंग गर्वर्मिन्ट के ओपर एक एक इतमाद की बात भी सामने आती है और फिर पाकिस्तान के पास हमारे जो पाकिस्तान और सौधी अरब की तालुकात हैं वो तो कई दहाईयों पर मोहीत है और हमारे बड़े अच्छे रिलेशन्स उनके साथ मादी में भी रहें लेकि इस तफ़ा ये जो गर्म जोशी हमें नजर आ रही है आप शायद इस चीज़ से अगरी करें हमारे पानल से भी जो लोग बैठे हैं वो भी और हमारे नाजरेन भी कि हमें ये लग रहा है कि एक नई जहत का आगास होने जा रहा है एक शायद नया रिलेशन एक मुझीद मुश्बत बेटर तरीके से डिवलिप होने का जो वक्त है वो हमें आते वे नजर आ रहा है चुकि जैसे अभी मैंने अपने प्रदाई में का कि तबदीली हमने यहां भी देखी तबदीली हमने वहां भी देखी तो यह जो तबदीली के साथ और एक नई जो जैनरेशन की सोच लेकर जो शर्जादावली है जिस वक्त जो उनके जहन में जो अपने मुल्क को आगे बेटरी की जाने पर जाने के लिए तो यकीन है निसके अंदर इसके सुन के M.O.E.S. बहुत सारे जो और एक बात यह दे जो से उसके बाद भी हमने देखा शादुल्ला साथ यहां पे तरश्रीफ लाए एक जो मैं थोड़ी सी एक इसमें यूनीक बात देखता हूं वो एक ये के एक बड़े यंग डाइनमिक मुस्लिम वर्ल्ड के वो लीडर है और उनका एक विजन है जिसमें उन्होंने साथी जो हम समझते थे क्लोस सोसाइटी है वहां पे रिफॉर्म्स का आगात किया चाहिए वो करॉक्शन का खात्मा हो जा खातीम को ड्राइविंग के राइट देने की बात हो वहां पे तालीम का कल्चर आम करने की बात हो तो उनका जो विजन है ये कंपैटिबल है वजीर आदम देख सकते हैं कि अभी वो गार्डियो में तश्रीफ रख रख रहे हैं वजीर आदम हाउस की तरफ रवांदा भाऊंगे और कुछ देर बाद जो बकाइदा चर्मन ही है कि हम सब को इंतजार है और देख सुनने की हमें हम यकीनन इसके मुश्ताक हैं कि वो क्या बात देंगे पाकिस्तानी अमाम को पाकिस्तानी हुकाम को और वजीर आदम भी यकीनन इजारे ख्याल करेंगे तो यह आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन्स पे और पाकिस्ताइड डेलविजिन की वोचिज़ भी है यह हमारे मौजज़ मेमान यहां हमारे साथ तश्यव फर्मा हैं हम उनके साथ भी गुफ्तिगू करेंगे वो भी अपने नाजरीन के साथ शेयर करेंगे लेकिन चुके अवाम सुब से और काफी अर्फे दिनों से मुंतजर है इन तमाम मनाजर के तो हम वो भी अपने नाजरीन के साथ इसलिए शेयर करें ताकि लम्हा बर्मा जिसके र अधार है वो हम साथे कि हम अपकी प्राइब कर्णा हैँ आप यह देखिती ना कि एस दौरे की एहिमियत की बात हैं कितनी दिनों से कर रहती हैं बल्के यह दोरी देखना चाहते हैं इस अधार क क्यासे आए का से बैठे और यह देखें यह देखे वजी वजीर आजम साभषी ड्राइविंग सीट पर बैटे हैं और मेरे खाल से बड़े ये ओनर की बात है उस मौजब मेहमान के लिए भी और हमारे वजीर आजम साब खुद ड्राइव करके वो शाजादा को लेके जाएंगे जिस्कुबाते हम इस मंज़र को देखने के लिए भी आवाम जो है और ये र सब्सक्राइव और मेरे खुद गारी ड्राइव करें और आगे पैसेंजर सीट पर सौदी वली एहर प्रिंस मौम्मद बिन सल्मान तरशीव रखते हैं तो ये भी बड़ा इंट्रस्टिंग एक साइट है बड़ा जबर्दफ किसम का ये एक नजारा है ये वजीर आजम अब इसकात जनरल मुशरफ और प्रामरिस्ट जफर अलाइव जमाली साब ने इस अबाल किया था लेकिन ध्राइव उन्हें नहीं नहीं किस्टीव पर बैट ये उनों नहीं को आगे बढ़ाया जैक्ली इजैक्ली जनरल मौम्मद खान था हुमारे साथ स्टूडियो में आ नाजबीन आप ये देख सकते हैं कि ये काफला गया वजीर आदम हाउस की तरह रवाना हो चुका है नुखान एयर बेस से और ये वो मनादिर आपको रस्ते के और पाकिस्टान टेलिवेजिन ने एक कोशिश की है तमाव अपने नाजबीन को तमाम तर लमाद दिखाने हैं उत्र, हमारी सारी टीम, जो हमारे गॉटर्वेजिन Okay, कि लिए अध़श्र के अधरर ये जबंधर एम हमारा हमारे केमरामेंण, वार एंजिनियर्स बड़ी मेहनद के साथ इसक ColTS वॉत तमाम रास्ते में ये लमाद बनमाद आपके साप ये तमाम रस्जार हो ही पांधर M ये बात भूम करते रहेंगे कि इस दोरे की एहनियस लेकिन एक मंजर को दिखाने के लिए इसके पीछे जो कि इसी अफर्ट होती है, ये बड़ी वो है, मेहमानों का तार्फ करा रहे हैं आपसे नाज़ूरीन हमारे साथ मौजूद हैं, मौसिंग खालिद साथ बिजनिस एनल नाज़ी जो काफला रवादमा है, वजीर आज़म हाउस की जाने और जब वहां पहुंचेगा, वहां के भी मनाज़र आपको हम दिखाते चलेंगे, से पहले मेहमानों से कुट एक एक अनालसिस हम ले ले पे हैं, समीना सबसे पहले, मौसिंग खालिद साथ साथ है, बिजन में जो मिल भी है, वहां पे, फसलिटीज और इच अन अबरी तिंग, क्या देखते हैं इसके लॉंग टर्म और शॉर्टर्म और बेफिक्स हैं, जो एक्सपोर्ट लेड़ इसूस हैं, या जो मार्केश ओपर होंगी, साथ अरेबिया की, जी सीच की, साथ अरेबिया के तू या जो हमें साओी इंवेस्टर्स जो यहां पे आएंगे, वो एक मेडियम टर्म और लॉंग टर्म और जो बुनियादी, जो इसके ओपर सारे बिलन सानलिस का, सारी एकॉनमी का जो इसके फोकुस है, वो यह है कि जो इमेजिएट सपोर्ट, जो बालनसर पेमेंट सपोर्ट डिफर्ट ओडिए पेमेंट की तूलत में साद इलेबे इन अरडी दी है, या जो इसके लिए इसके लिए एक टिकेट प्रोजेक्ट जिसके लिए मुई असाइन होने है, जो अनाउंस किया जाने है, ट्वंटी बिलिन डॉलर्स के, जिसमें और और जो इसके जिसमें और ज ढूधर जो corporate, crochet, जो immediate short term केरिपर जो support चाहिए थी, जो confidence booster चाहिए था, जो कि सारी मुल्क के लिए एक अमीदी नभीद है, और economy के लिए मुल्क के लिए अनुिद है, वह बहु मुद के लुए पर critical है, जो confidence boost मिलना है, सारी business community, उस के ओपर focus कर लिए है, तुस्तों, बस impressed qué तो हम ही कह सकते हैं कि बेसर ऑपरचुनिटीज नगर आ रही हैं पातिस्तान में भी इंवस्टमेंट के लिहासे जब यह हम बात करें कि आप बेटी साब अगर आपको तो थोगा इन्वाल्ड करें तो अभी बात हो रही थी कि मीडिया के हवाले से इस दोरे में पाकिस्तानी मीडिया और वहां का भी मीडिया जो इस दोरे को एक खुबसूरत तरीके से आप कह सकते हैं कि दुनिया के सामने लाने में इसमें आप क्या समझते हैं मीडिया का कितना रोल है मौमालिक के अंदर जब इस किसम के मौाहिदे होते हैं तो मीडिया को उसको किस तरह से पोर्टरेट करना चाहिए और इस इवेंट को आप जा समझते हैं मीडिया ने कैसा लिया बहुत शुकरिया बुरिया तो पर पाकिस्तान की जो हिस्ट्री है जिसके आपने शुरू में मुकालमा किया कि एक तारीखी तारीख होने जा रही है खास तोर पे ये इसको पाहायकारी और बिसनस पॉट इव्यू से तरह अलग तोर पे देखा जा लेकिन सफार्थी स्था प इवेट मीडिया है उसने तमामने यक्सू होकर बहुत अच्छे तरीके से इस दोरे की एहमियत को ना सिर्फ उजागर किया है बलकि इसकी कवरिज को भी उसी तरह यकीनी बनाया है कि जैसे पाकिस्तान अपने मेहमानों का इतकबाल किया करता है माजी में भी भी और अभी ये एक बहुत बड़ा जच्चर है आप ये यकीन कीजिए इशाई ममालिक के दोरे को निकले हैं और पाकिस्तान को मनतखिब किया कि वह सबसे कले पाकिस्तान से में उसका अगास किया है तो ये भी अनप्रेसेटेंटर है और दूसरी सूदी मीडिया ने भी इस बारे में य और उन्होंने इस विजिट को सौधी शजादी की विजिट को उसी तरह से अब्जेक्टिवली परसू किया है जैसे पाकिस्तानी मीडिया कर रहा है और मीडिया की जब हम बात करे हैं तो अब्यूसली जब नेट्सली इंटरेस्ट की बात आती है तो मीडिया की भी एक रिस अब्यूसला वादमा है लेकिन इस वकर यह आप देख सकते हैं कि M.D.P.T.V. अश्चाद खाम साब यह मौजूद थे महां पर जो प्राइम मिनस्ट्र हाल में सटब किया गया है गारेक्टर करंड़ पर राज़ा मुसादिक खाम साब भी यहां पर मौजूद हैं जीगर सा साब ने जिस तरह से सबकी तारीथ की पदेराई की होसला अबजाई होती है जब आपका अपनी टीम की होसला अबजाई करते हैं तो यकिनन इसका होसला जबाब हो और जी बलकुल और हमने ये भी देखा कि मुस्तलिस साइट्स पे भी अमडी अर्चब खाम साब गए और उन्होंने देख कि ये बकाईदा जाहिदा लिया किसी किसम की कोई ऐसी चीज़ मा रह जाए जिसके कोई कबरिज में कोई खला लाए कोई फरक पड़े तो ये बड़ी अच्छी बात है कि इस वकत तक जो आपने कविश की लमा बालमा और सारे प्राइवेट मीडिया ने आपको कट किया तो पी टीवी हमेशा सीज में लेता है लेता रहेगा जनलर अजार मामुद खान का जो बात होई कि मीडिया की वहीं से क्यों लेते हुए वजीर आज़म साथ ने इंट्रिव्यू दिया उनके विजिट से पहले एक सौधी अख़ार को और उन्होंने कई बाते ही उन्होंने कहा कि एकॉनमी डिप्लोमाटिक विलेशन प्लिटिकल कोपरेशन सारी बात अपनी जगा पे तो जब हम यह कहते हैं आपको एक बिनेट रोकूंगा ज़ यह वजिर आजम हाउस पहुंचने के मनाजर है अभी यह काफला जो है रास्ते में और कुछ चंदी लम्हें में वो पहुंच जाएगा यह तमाम वो जैसे शजाद मैंने अभी अपने अब्तिदाईये में भी यह कहा कि और आपने अभी यह बताया भी कि हमारे अंडी साब हमने अच्छापान साब ने जो तारीज की वो बिला वज़ा नहीं थी वाकई हमें नगर आ रहा है हम अगर ने बेज़्ों को देखे कि किस तरह से हर जगा से मुक्तलिकी में ताइनात हैं और यह काफला इसका रवादवा हैं और कुछ ही लम्हे में वजिर आजम हाउस पह अच्छार में नूर खान अबेज़्ते वजिर आजम हाउस ले जा रहा है बहुत बड़ा काफला है क्योंके सेक्यूरिटी भी इसमें बहुत जो परसनेल हैं वो भी इसमें शामिन हैं और यह आप देखते हैं यह दोरे को इतना काम्याब और जबरदस तरीके से एकताम अच्छी आउटर गेट अपना मिनिस्टर हाउस का यह अभी थोड़ी देर पहले और यह अभी भी आपना आज़े देख रहे हैं उसके गाड़ियां यह एंटर हो चुकी हैं और अब चंग ही लमों में यह गाड़ी जब पहुंचेगी पोर्ट में और वजीर आजम साहब और यह तमाम मुक्तुलके काइपte हैं राएंगे उसके हम आपको वहां के हर जगह जीक्ति है अब आप अब अब आपहले देर कम ने कि आहिए कि इंटर हो रहा है और यह जोड़ की खुशूरत आप सुन रहे हैं और यह आपने देखा कि प्रेंस यह हैं यह डेलिगेशन जो है सारा यह उतर रहा है तरवादे के सामने और मिसाफ़ा किया जा रहा है मिला जा रहा है तमाम मेहमानों के साथ मेजबान टीम वहाँ पे मौझूद है और यह वजीर आजम हाउस के अंदर जाने के लिए मेहमानों की आमद शुरू हो गई है वापर और खोड़ी देर में वजीर आजम जो गाड़ी ट्राइब कर रहे हैं और साथी वजीर आजम के साथ तश्रीप रखते हैं वो भी भी पहुंच जाएंगे और उसके बाद यसमने का बकाइदा तक्रीब का जी जो वस्त में जो शरीक मेहमान हैं यूजिए उनकी गाड़ी आगे थी वो आना शुरू हो गए हैं और भी इनने देखा कि वो गाड़ीयों से उत्रे और शजाद आप देख रहे हैं कितने पुबसूरत रंग हमारे मुल्क के वो इस वक्त वहां पे मौजूद हैं मुख जी आड़ काड़ी यकीन हैं इससे मतासर हुए होंगे और एरफोर्ट से लेके बलके जब फ़गाई रदूर्स में दासल हुआ तो जी आफ हैंडर्स ने उनने इस्पॉर्ट किया और उसके बाद वो आए और यहां पर भी जो आखने हैं तो मेरे काल में वो भी यकीन हैं जबर्दस में बानी से मतासर होंगे जब साब कुछ आड़ करना चाहेंगे इस अक्वाल के हमाले से जो पार को चल रहा है पहले भी हमने यह कहां के लिए बिकुल हमारी तारीश में अन्प्रेजिजेंटेट किसम की एक वैलकम है जो के काउंट प्रिंस और सौधी अरेबिया की गार्मेंट और सौधी अरेबिया की लोग डिसर्व करते हैं हमारी परस से उनको कि हमने एक दूसर को हमेशा से एक दूसर की उपर अप्रिंद किया और एक दूसर की हमेशा हमने मदद की तो यह रहां में इस वेरेजिजेंट नहीं है और इसमें पूश्व महबबत के साथ जिस तरह इस तकबाल करता है अपहन दोस्त का और बरादराना इसलामी मुल्क और फिर पाकिस्तान का वो दरीना साथी जिसने हर मुश्किल मुश्व में पाकिस्तान का साथ दिया प्यामे पाकिस्तान से लेके अफ़सर को पाकिस्तान नहीं जिसका असे तो जिसका पूरे एक जश्व का समाह है पाकिस्तान के अंदर एक शिजादा साथ उपने कहा कि बहुत इंप्रेंसिब लगेगा शिजादा साथ को भी कि जितना का कल्चर हम अपना जहां प्रिजन्ट करते हैं उसको देख के मतासर हुए और उनके इसक्वाल के लिए सारी तैयारिया हैं यकीनी तोर पर सिक्यूर्टी अरेंज्मेंट के साथ ये इतना बड़ा इतमाम करना इसक्वाल का ये भी एक मुश्किल मरहला था जिसके पाकिस्ताने बखुबी इस सिचुईशन में जब पूल दुनिया के इनक सेक्यूर्टी के बड़े मसाइल हैं पाकिस्तान ने बरपूर अंदाज में इस बात का सबूत दिया है कि वो एक सिर्फ मुखलिस दोस्त है बलके एक बहुती खुले दिल कर रखने वाले पाकिस्तानी हैं जो के अपने महमान को जिसे कहते हैं चश्में इमारोशन दिले माशाद दिल भी कुशादा है और जहन भी खुले हैं और इस तरह महबत के साथ जो है अपने महमान के असक्वाल कर हैं लाइटनिंग का है तमाम देखे हैं कितने खुश्में अंदाज में हैं और जिस तरह से पूरे राफ्ते को सजाया गया है जगा जगा पे सथावीर अवेजा की नहीं हैं साथी वल्यहाद की और स्राइमिस्टर की तो यह इस पास की इंडिकेशन है कि आप एक दोस्त को एक महबत भरे अंदाज में वेल्कम करें है और इस पूरी कौम एक सभवे पे है चैसमें कोई भी भी सबकात हूँ हम अपनी स्क्रीम पर देख रहे हैं वजीर आजम हाॉस के और महमानों की तेरे से आमद है आपके सामने है बहुत खबसूरत रंगो नूर की एक लगता है कि सतारे जनीदे उतर आ है अतना खबसूरत वजीर आजम हाॉस को सगाया गया है अपने महमान की आमद के लिए और हम कि बड़ी शिंदत से मुंतजर हैं, तमाम वो ताइपे भी और वो जितने भी पनकार हैं, वो जो वहाँ पे मौझूद हैं, सुब से वो इस इंतजार में थे, कि ये लमहा कब आए, और ये आप देख रहे हैं, कि महमान जो है, वो उनकी आमत का सरसला जो है, पुछ जारी है. बड़ी इपॉर्टन्ट है करने की, कि ये एक जनरेशनल शिफ्ट है, बट्वीन जो हमारे रिलेशन्शिप है सावजरीबर के साथ, आप जब से हम बड़े हुएं, तो हमें टीवी पे वो मनाज़ब देखे, जब ओएसी समिट के लिए नहौर में शापाइसल शापाइसल आप जो से रहे है पिंड़े जनरेशनल शेट करना फिल्ड़ इ stokedार्गोन शेट था-मेशनल के कि nie अगजीए इस हो से निजहिए पारका संगहिए वर जापकाइसलिंगे जखेरें ब्डेशन जो ईmesiए तो घृसनशिप के लिए लिए पार्रफ को पाकिस्टन आं पे नामि अधिया किना जख़ाद के साथ उनको लिया उनका भेल्कम किया जाता और हम साथ औरेब्या अर्लेशनशिप को ना सिर्फ गपर्मेंट बनके जो लोग एसमों के वो किस जरह पर अपर हैं इग्जाटी एक जर्ड बच्ट गरें लागे जो बात प्रकम करें जिए पाटिस्तान के थी सेंट पॉपिस्टस्थічन और गारी अंगे झाली आहें तो तो यह पाकिस्तान के तालव काप में इसम्सक्रीन ऑफ घॉर्स्डशन के जन्यगें पॉपिस्ट में आघे इए विज तो इस से बहुत परक पड़ेगा और ये भी आपको मैं पताता है कि मेरे खान में दोनों साइट से अब ये एफर्ट होगी के जो जी सी सी के मुमालिक है उन सब के साथ जो है एक स्पेशल रिलेशनशिप जो हो पाकिस्तान की हो और अगर ये होता है और लेट से जी सी और सी पेक्ट जो है उनका आपस में अगर इतिहाद को हो जाता है तो आइटिंग नथिंग लाइक ताट वो भी एक बहुत बड़ी जो है काम्याबी होगी पूरे ये जो अरेबिया है अरेबिन कांटिनेंट के लिए और पाकिस्तान के लिए क्योंकि एफ्री ट्रेड एग्र में होगा और एक इंपॉर्टन टिशू होगा जो हमारी पॉर्न रिमिटन्स इस वो अभी और बढ़ेंगी और उसकी वज़ा ये है कि अब चुके वीजा के ओपर जो फीश थी तक्रीबन वन फोर्थ हो गई है ठीक है तो जादा लोगों को वहां पे जाने का मौका मिलेग वो फैमिलीज लेके जाएंगी और फैमिलीज को शायद उनको भी जाना वो सपोर्टेव रोल में जो है शायद जाद मिलेंगी तो आखो मालूम है कि तोटल जो पाकिस्तान की रिमिटन्स इस तोकत वो 20-20 बिलियन डॉलर्स है उसमें से कमस्क्तम 4 या 5 बिलियन डॉलर्स ह है वह वाई वह बात पाकिस्तानी है तो अगर उतनी डॉर्बि अखन आ घुरोंच से क्सिंघंश तो की जाएंगीक। और ये भी अच्छी बात है कि इस लेवल पर इस सका पर हमारी जो पुलिटिकली भी जो चीजें हैं जो सामने आ रहे हैं और जो सुरत हाल इस वक्त हम देख रहे हैं उसके अंदर हम थोड़ा सा पना पुलिटिकल आस्पेक्स भी देखें कि हमारे मुल्क के अंदर भी एक जानना चाहूंगी कि एक सहाथी की हैसियस से जो रेफॉम्स हमने वहां भी देखी साओधिया रेविया में जो कि बहुत वेलकम किया है यहां पे भी हम बड़े रेफॉम्स की बात करते हैं थोड़ी कुछ सेमिलरिट्री कुछ आपको नजर आती है एक सबसे बड़ी बात जी कि जो वहां पे ऐसे साबी अमल और करक्शन के हवाले से जो चीज़ें की जई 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 हैं यहां कि वहां मुवाज़ा करें कि इतना हम दोनों मुमाले के स्वत कोशिश कर रहे हैं अपने अपने मुक्वें देख रहे हैं लेकि बन्यादी टोर पे तो सुसाइटी को ब जो कि एक सुसाइटी और जो पूरी अपने मुल्क की जो रिफॉर्म्स हैं जो इस्ट्रेक्शल रिफॉर्म्स हैं उसकी तरफ पने सबज्ज़ देनी शुरू की है बहुत इच्छी बात होगी कि पाकिस्तान ले इसी तरह से उस तमाम चीज़ को जो कि पाकिस्तान के लिए बेतर है पाकिस्तान की एकनॉमिक सेटेबिलिटी के साथ-साथ जो मारा जो जमूरी निज़ाम है उसकी मजबूती के हوाले से जो इक्दामाब को चाहे जा रही है इधाराजाती निज़ाम को इसलाहाद के जरी बेतर करने की कोशिए की जा रही है प्रॉक्शन के खिलाफ एक बकाईदा मुहिंद चल रही है तेम लाइक मकलब सेटे अरेबिया ने इसका अगाज इसनी किया कि वहाँ पे बहुत सारी शिकायाद होई थी और छथादा सिल्मान गाएदा ही है जिनों इसके इनिशेटिव लिया और अपने वालित पो भी क्रॉविक्डेंस में लेकर यह बड़ी बात है कि पाकिस्तान में सरमायकारी के साथ-साथ वो इश्याई ममालिक के दोरे पे जा रहे हैं जहां पर वो यह अपर्चुनिटी ही तलाश कर रहे हैं यह किस तरह से साथ-साथ बात हैं ना सर्फ घर से बाहर ने कल रहे हैं बलकि अपने घर के अंदर जो उनके रिफाल रहे हैं जो सवाल है मौसिन साथ वो यह कि जो जनर्ल साथ ने बात की और बट्टी साथ ने उसको आगे बढ़ाया वो यह कि उनका अब जो विजिन है वो यह कि वाई 20-30 साथी अरब को जो ऐल डिपेंडेंसी उससे निकालें और उसके लिए उनने काम करना पड़े हैं बुभै कि मिखारि हमारे सामने हैं कि उन्होंने अपने आपको जिसते ही तो प्यासाथ नार्यार करते हैगे किसमें पाकिस्तानी तो पाकिस्तानी उसको एस बाफ व्रटक्स हो पाकिस्तानी आ Certain हैं यह ठीन बूली च यह क्मारे निकता हैं कर दिनके दोक्राइज कि डिम रही है कि अपनी एक जान हां पर क फिरुटिछ कर सकते हैं जान है श्वाजियसितन से महां पुछाड रही है हुआ जान है कि अपना तर झाल मारे पाना फौर रॉर्कोड चाहां पर चाहल पर रही इंड है But I think the important element, the Saudi industrial vision, is that not only that the oil dependency will end its own, the Saudi economy for the time being, for the next two decades at least, will be oil and petrochemical based. In this case, it will remain. But what they want to do is that there is no reason that Saudi, with the amount of capital they have, the amount of resources which are available, is able to build its own businesses in the rest of the countries. Because the way China is doing companies in the world, the way the other companies are becoming multinational corporations. The actual vision industry, the out-teach program, the out-teach program in terms of business and economy is the way that Saudi companies have resources, and the other companies have resources, so why do they not invest in the rest of the countries, why do they not invest in the rest of the countries, why do they not invest in the rest of the countries. So, now the investment in Pakistan is also the way that the petrochemical complex, which is very important to Pakistan, is basically Saudi Ramco, which is the biggest oil company, Saudi Ramco is basically an international out-teach program, that they go to the rest of the countries in the rest of the countries in the rest of the countries in the rest of the countries. In this case, the medium-sized enterprises, which are large companies, Saudi's interest has a lot of interest, especially in agriculture, livestock, and this one, and in the dairy sector. And they are seeing Pakistan, the 6th largest dairy production country in the world, they capture them, and the medium-sized companies also come to the rest of the countries in the rest of the countries, and now they will go to Pakistan and then go to China. Saudi companies now want to have a global presence. The global presence is one of the areas that we need to invest in the rest of the countries in the rest of the countries. because of that time on the country, we stretch across the couple of countries, the global presence will be in Chef-by-rice of Pakistan-sou future Interpreter. We also return to theérence of Pakistan-podcastBeat. The religious Specialistacions has been affected by the नाजर को उसी तरह से देख सके हैं और आप भी ये महसूस कर सके हैं कि इस वक्त आप वहां पे इस जहां मौजूद हैं तो बहुत बड़ा डेलेगेशन है और तमाम गाड़ियां जो हैं वो वक्ते वक्ते से पहुंच रही हैं आपके सामने हैं ये प्राइम मिनिस्टर हाउस की तरफ रमादमा मौत तमाम काकला वो तमाम लोग और तूंके आप में सही समीना बिल्कुल कहा कि बहुत बड़ा डेलेगेशन है और मुक्तलिक तुक्रों कि इस शकल में वहां से निकले हैं और रात का बात भी है तो ये कहना मुश्किल है कि कौन से काकले में या किस जग है मेरे खालते में गेट अंकरी के हमने तोड़े मरे पहले मनाजर देखाए जो वज़िर आजम हाउस के हैं और ये काफला जो है ओड़ देख रहा है तमाम तर अपस दो काफले के साथ मौझूद हैं और जैसे के हमने पहले भी कहा कि सिक्यृटी का बड़ा फूल फूल और उसे मुख्तलिक कामेमानों के जो कासले हैं वो अंदर तश्रीफ ला रहे हैं और हम देख रहे हैं सेक्रिटी के इंतर्जाम को भी शज़ाद के बहुत अच्छे तरीके से और तवाम लोग जो हैं वो अपनी अपनी जगाते उचाएं उनका तालोक किसी और ये मरकासे गाड़ी जो गई है अभी गुजरी है वजिर आजम साथ की गाड़ी हमें नजर आई कि वो जा रही हैं और ये मरकासे बलकुल अंदर पहुंचने वाले हैं नाजरें ये मनाज़ माशाला ड्राइब के बारे में भी हम कह सकते हैं कि वजीर आजम हाउस महुच चुके हैं इस वकर लोगों से मसाफा कर रहे हैं कि वजीर गारजा उन्नY का मैं वैलकं किये है इससेड़ आजर डेख सकते हैं कि वजीर आजम साफ आम europé otraik देख सकते हैं कि वजीर अजर होस में किसी इसे दिए जारे है नाजर esses वे आख कर यह उतले अधसी है जी बिलकुर और यह लेक 선생 सावकों ने हैं तक ए मेर्ब फाइब पाकिस्तान और सॆद्kt के आपके नैशननल अंजन जब उसरे पे तश्रीफ ले आए हैं, वजिर आजम शाब भी और उनके साथ वली एहद, और अब थोड़ी देर के लिए, जो है, कुछी लम्हे में, खामोशी, जी यार्ड अफ आनर पेश किया जा रहा है. झामोशी लेवाचा है, कुछी लेवाचा है। कर दो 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 कर हुआ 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 है लुष नुष भूब पोर्णोड कोर्ण य। भई वे नुष झाल झाल झाल